हेलो गाइस, कैसे हो आप सब। आपका मेरे चैनल में स्वागत है। आज का हमारा जो वीडियो है वो है रक्तपित्त पर। रक्तपित्त चैप्टर फोर है चरक चिकित्सा स्थान का। सर्वप्रथम ज्वर रोग की उत्पत्ति हुई थी, उसके बाद रक्तपित्त का वर्णन है। ठीक है, तो रक्तपित्त का चर्चा का स्थान कहाँ है? पंचगंगा प्रदेश में। उसके बाद है रक्तपित्त को महागद बोलते हैं। महागदम महावेगम अग्निवच शीर्घकारी च, ये आपको याद करना है। महागदम महावेगम अग्निवच शीर्घकारी च, ठीक है, महागदम महावेगम अग्निवच शीर्घकारी च, ठीक है, कि मतलब कि क्या है इसका? महारोग जिसका वेग अधिक तीव्र हो, अग्नि जैसे अग्नि सारे तृण को घास वगैरह को जला देती है, उसी प्रकार ये शरीर को नष्ट कर देती है। रक्तपित्त की संप्राप्ति है, इसमें क्या है? तस्य उष्मणो द्रवो धातु धातुर धातुर प्रसिच्यते। क्या होती है? अपनी उष्मा से धातुओं को क्या कर देती है? रक्ता धातुओं को अपने स्थान से निकालकर रक्ता धातु में प्राप्त हो जाती है। ये पित्त को रक्ता धातुओं में चली जाती है और वह पित्त रक्त से ही उत्पन्न होकर रक्त में जाकर अधिक बढ़ जाता है। ठीक है, उसे दूषित भी कर देता है। उसी पित्त की उष्मा से मांस आदि धातुओं में द्रव धातु निकलता है। ये इसकी संप्राप्ति है। उसके बाद है रक्तपित्त की निरुक्ति। रक्तपित्त की निरुक्ति में आपको ये श्लोक करना है। संयोगात तत् संयोगात दोषणात् ततो सामान्याद गंध वर्णयो। संयोग होता है किसका? सामान्य गंध वर्ण का। गंध और वर्ण इनकी सेम होती है। रक्तस्य पित्त आख्यात मतलब रक्त और पित्त का, उसे कहते हैं रक्त पित्त। ठीक है, और वह पित्त प्लीह और यकृत का ही आशा करके रहता है। फिर आता है हमारे पास कफ जन्य रक्तपित्त के लक्षण। कफ में क्या है? सांद्र स पांडु सस्नेह पिच्छिल च कफांति कफ आन्वितम, मतलब सांद्र होता है, पांडु, स्नेह और पिच्छिल होता है। उसके बाद बात का इन्होंने बोला है श्याव अरुण सफेन च तंतु रुक्ष च वातिक वातिकम। श्याम होता है, अरुण वर्ण का, फेन वाला, तंतु रुक्ष होता है। उसके बाद है पित्तजन्य का। रक्तस्य कषायाप कृष्णम गौमूत्र सनिभम, ये याद रखना है कि गौमूत्र जैसा होता है, गौमूत्र के कलर जैसा होता है, कषाय होता है। और मेचजागार धूम अंजनाभ, मेचजागार मतलब कि क्या है? अनेक रंग का होता है और धूम मतलब घर के धूम के समान होता है। ठीक है, उसके बाद है रक्त पित्त की साध्य साध्यता। बता देते हैं जो एक दोष वाला है साध्य है, दो वाला जो होता है वो याप्य है और तीन वाला असाध्य होता है। उसके बाद है रक्त पित्त की द्विधा गति, मतलब दो गति होती है, एक ऊर्ध्व और एक अधो होती है। ठीक है, ऊर्ध्व कितने आते हैं? ऊर्ध्व में आपके सात छिद्र होते हैं और नीचे वाली जो होती है अधो में दो होते हैं। सात कौन से होते हैं? दो नाक, दो कान, दो नेत्र, एक मुख और दो अधोभाग में कौन से होते हैं?
गुदा और मूत्र मार्ग होता है। और एक होता है जो ऊपर से भी और जो नीचे से भी, दोनों मार्ग से होता है, जो आंत की गति होती है, ठीक है जी, रोमकूप के द्वारा जो निकलता है। रक्तपित्त की साध्यता इंपॉर्टेंट है, इसमें क्या है, कुणप गंधेन रक्तम कृष्ण अतीव च, मतलब कुणप के जैसे, मतलब शव के समान गंध आती है रक्त और कृष्ण वर्ण का। संश्लिष्ट कश कफ वाताभ्याम, इसमें कफ और वात होता है। हरिद्र नील हरित ताम्र वर्ण रूपद्रम, हरिद्र नील हरित ताम्र वर्ण का होता है। रक्तपित्त की साध्यता पढ़ते हैं। साध्यता क्या होता है, जो एक मार्ग बलवत हो, न अतिवेगम नव उत्थितम, मतलब जो एक मार्ग से निकलता है, ठीक है, रोगी बलवान हो और ज्यादा वेग वाला ना हो, नया हो। रक्तपित्तम सुखे काले साध्य स्यातनी रूप निरूपद्रम, ठीक है जी, इसमें क्या होता है, वो सुख काल में हो, हेमंत और शिशिर ऋतु में हो, वो साध्य होता है, उसमें कोई उपद्रव नहीं होते। उसके बाद है रक्तपित्त की संप्राप्ति में स्निग्ध और रुक्ष उष्ण का क्या महत्व है। जो ऊर्ध्व वाला होता है वो स्निग्ध और उष्ण आहार से होता है, और अधो वाला उष्ण तो होगा ही, यहाँ स्निग्ध आएगा ऊपर वाले में क्योंकि कफ होता है ना, और अधो वाले में रुक्ष होएगा। रक्तपित्त का दोष संसार ऊपर वाले में क्या है, कफ का अनुबंध, अधो में वात का अनुबंध रहता है, ठीक है जी। उसके बाद रहता है रक्तपित्त की चिकित्सा क्रम, ये इंपॉर्टेंट है चिकित्सा क्रम, तो चिकित्सा सूत्र सभी का। अक्षीण बल मासस्य रक्तपित्तम यद शनत तद दोष दोष उत्क्लिष्ट न आदो स्तंभन महर्ति। अक्षीण बल मासस्य, जिसका बल और मांस क्षीण ना हुआ हो उसे रक्तपित्त, ऐसे रक्तपित्त जिसको होता है, तद दोष दोष उत्क्लिष्ट, और जो उसके दोष और जो दुष्ट होते हैं, न आदो स्तंभन महर्ति, उभरे हुए होते हैं, तो उनमें आपको रोकना नहीं चाहिए स्टार्टिंग में, आदो में, आदो मतलब स्टार्टिंग में। अगर रोक देते हैं तो क्या होगा, इसमें लिखा है कि पंद्रह व्याधियां होती है, ज्वर है, इसमें से कोई भी कर सकते हो, ज्वर, कुष्ठ, विसर्प, भगंदर, और मेन याद रखना है बुद्धि इंद्रिय अपरोध, मतलब बुद्धि और इंद्रिय अपने अपने विषय को ग्रहण नहीं कर सकती, असमर्थ रहती है। रक्तपित्त में लंघन, रक्तपित्त में लंघन कब कराते हैं, आम दोष के बढ़ जाने के कारण ना तो पित्त और रक्त वृद्धि को प्राप्त होता है, तो आम दोष के पकाने के लिए आप लंघन कराते हैं, ठीक है। रक्तपित्त में लंघन और तर्पण का प्रयोग, लंघन कराना है आपको ऊर्ध्व मार्ग में, तर्पण कराते हैं हम अधो में। तो आप देखोगे आगे रक्तपित्त में पिपासा में हरिवेर पानी है, प्यास लगे तो आपको हरिवेर पानी देना है, ठीक है। और तर्पण और पेय बताया। अब चिकित्सा, अब देखो काल सातम्य दोष का अनुबंध जानने के बाद, प्रकृति और पथ्य की कल्पना जानने के बाद, चिकित्सा को लंघन कराने के बाद आपको ऊर्ध्व में तो तर्पण देना है, अधो में पेय देना है। पहले हमें ऊर्ध्व में लंघन कराया था, अधो में तर्पण। अब क्या करना है चिकित्सा के बाद, ऊर्ध्व में तर्पण और अधो में पेय देना है, ठीक है। उसके बाद आता है तर्पण कोर्सा, आपको लाख से याद रखना है, एल ए के, ठीक है। वो कैसे है, खजूर आदि तर्पण के वाला है, ठीक है। एल से क्या है, लाजा तर्पण, और एक अम्ल रस वाला बताया था यहाँ पे, अम्ल रस का है।
ठीक है, अम्ल रस का निर्देश है। अम्ल रस का निर्देश क्यों है? क्योंकि पित्त बढ़ाते हैं। तो इसमें भी कौन सा बोला है कि खट्टा नारक रस, आंवले का रस तर्पण सिद्ध हो जाने के बाद उसमें मिलाना चाहिए। रक्तपित्त के रोगियों में शाक, शाक पलवल का नीम, बेत, चिरायता, इन सब का आप साग देख सकते हो। रक्तपित्त में मांस का प्रयोग, मांस कौन सा? लावा का है, एण का है, हरिण का, इनका मांस दे सकते हो। उसके बाद है दोष अनुसार पथ्य। ये आपको श्लोक करना है। कफ अनुगे यूष शाकम ददात वात अनुगे रसम। कफ अनुगे मतलब कफ का अनुबंध है तो यूष और शाक देना है। ददात वात अनुगे, वात का है तो रस देना है, रस मतलब मांस रस देना है। ठीक है, उसके बाद है रक्तपित्त में प्रयोगार्थ यवागु। यवागु कौन सा है आप इसमें से देख सकते हो कि पद्म, उत्पल, कृष्णपर्णी, प्रियंगु, ये सब इनको देना है षडंग पानीय वाला। रक्तपित्त में मांस रस का प्रयोग का काल, अगर विबंध होता है तो बथुए के साग में, दैट्स इज शशक स वास्तुक शास्तो विबंध रक्तपित्तम, मतलब बथुए के साग के साथ मतलब खर्रे का मांस, खर्रा मतलब शशक, खर्रा मतलब खरगोश के मांस को देना चाहिए। ठीक है, अगर विबंध हो तो। पिपासा में जल देना चाहिए, वो तो सभी को होता है कि प्यास लगी तो जल देना है। रक्तपित्त में वमन विरेचन का स्थान, रक्तपित्त में वमन विरेचन का स्थान में क्या आएगा? रक्तपित्त में वमन विरेचन का स्थान क्या है? अक्षीण बाल, अक्षीण बल मांसस्य यस्य सतर्पण उत्थित, मतलब वमन विरेचन का स्थान क्या है? जब जिसका बल और मांस क्षीण ना हुआ हो, जिसका रक्त पित्त संतर्पण से उत्पन्न हुआ हो, ऐसे को आपको ऊर्ध्व में तो विरेचन, अधो में वमन कराता है। आपको पता होगा इसमें अपोजिट चिकित्सा कराते हैं रक्तपित्त में, सेकंड ईयर में चरक में पढ़ा था। विरेचन द्रव्य में आप त्रिवृत है, त्रिवृत है, आंवला है, हरितकी है, मधु और चीनी के साथ दे सकते हो। वमनार्थ में आपको क्या रखना है? मदन फल का चूर्ण सत्तू में मधु और चीनी मिलाकर देना है। संशोधन के पश्चात कर्तव्य, अब देखो संशोधन के बाद क्या है, ऊर्ध्व में आपको तर्पण, अधो में यवागु, ऊर्ध्व में तर्पण, अधो में यवागु। वायु बलवान नहीं, बल, वायु बलवान तो नहीं है, अर्थात वायु के बलवान होने पर यवागु का प्रयोग नहीं करना, ठीक है। अगर वायु है तो आपको ये मांस रस देना है, ठीक है। संशमनी क्रिया बोल रखा है कि ये क्या है, शोषण स अनुबंध वात स संशमन क्रिया, मतलब जिस रक्तपित्त रोग में यक्ष्मा का अनुबंध होता है ऐसे को संशमन क्रिया उत्तम रहती है। कुछ क्वाथ है इसके अंदर, आटरुषक आदि क्वाथ, पद्मक आदि क्वाथ, ठीक है। आटरुषक में क्या है, आपको चीनी और मधु के साथ देना है, श्वास कास रक्तपित्त में दूर करता है ये। पद्मक आदि क्वाथ है। उसके बाद रक्तपित्त अन्य योग बता रखे हैं। अन्य योग में क्या है, गाय के गोबर के रस और घोड़े की लीद के रस में मधु और घी मिलाकर पीना चाहिए, ठीक है। उसके बाद है रक्तपित्त में रक्त का प्रयोग। रक्त कब है, जंगली मृग और पक्षियों के रक्त को।
मधु के साथ चाटना। मतलब अगर बोला है कि गांठ होती है ना, अगर रक्त में गांठ पड़ जाती है तो आपको क्या करना है, वहां पे कबूतर के बीट का चूर्ण मधु के साथ देना है। चूर्ण बता रखे हैं आप, यू के से याद करो, यू के उशीर आदि चूर्ण, किरातिक्त आदि चूर्ण। किरातिक्त को किसके साथ देना है? चावल के पानी के साथ, चावल के पानी में चीनी मिलाकर देना है। रक्तपित्त में उशीर आदि पेया भी बोल रखा है, ठीक है, और प्रियंगवादी पेया यूपी, ठीक है, पेया जो है वो यूपी है। वात का अनुबंध है तो क्या करना है आपको? छागे पयस यात परम प्रयोग गव्य श्रित पंचगुण जलेवा। क्या बोला है? छागे, छागे मतलब बकरी का दूध पांच गुना जल में पकाया हुआ, ठीक है जी। गाय का दूध या विदारी गंधा लघु पंचमूल से पकाया हुआ गाय के दूध में चीनी और मधु मिलाकर देना है, वात का अगर अनुबंध हो तो। मूत्र मार्ग में मस एम एस मिस कर लो चाहे, शतावरी शीर, और गुदा में है मोचरस सीधम गम। उसके बाद है वासाघृत। वासाघृत में क्या है इसमें? वासा सशाखम प्लाशम मूल कृत्वा कषाय कुसुमानी च आस्य, मतलब शाखा पत्ती मूल के साथ अटरुषा का विधिपूर्वक क्वाथ बनाना है। चार गुना इसमें आता है, ठीक है, गोगरी से सिद्ध कर कर मधु के साथ देना है। उसके बाद है अभ्यंग, सर्पी गुड़ के साथ करना है। कफ का अनुबंध है तो क्षार का प्रयोग करना है, इतना ही याद रखना है। उसके बाद है शतावरी आदि घृत। शतावरी आदि घृत में क्या आपके पास चार गुना गोदुग्ध से घृत का पाक करना है, ठीक है। नासा अगर नासागत रक्तपित्त हो जाता है तो क्या करना है आपको, यहाँ पे नेक्स्ट पेज पे है श्लोक नंबर हंड्रेड पे, अंगूर का रस, ईख का रस, गाय का दूध, दुर्वास्वरस, ज्वासा मूल, ठीक है, प्याज का, अनार की कली, नस्या देने से नासिका वाला जो रक्तपित्त होता है वो बंद हो जाता है। उसके बाद है रक्तपित्त में शीत शयन का विधान, क्योंकि आपको पता ही है पित्त इतनी होती है तो आसनों पर बिछोना या ओढ़ना, मतलब ठंडी ठंडी चीजें इसमें यूज करनी है, ठीक है। और यहाँ पर हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो गया। और इसकी ट्रिक है वो है एस के यू के प्रियावासी कमल को पद्म ने खजूर खिलाए। एस के यू के प्रियावासी कमल को पद्म ने खजूर खिलाए। ऐसे शतावरी शीर और शतावरी घृत, किरातिक आदि चूर्ण, ए से अटरुषक आदि क्वाथ, यू से उशीर आदि पेय और उशीर आदि चूर्ण, प्री से प्रियंगवादी पेय, व से वासाघृत, कमल से यहाँ पे लाजा तर्पण है, पद्म पद्म का आदि क्वाथ या पंच पंचमूल आदि क्वाथ, खजूर से खजूर आदि तर्पण। एस के यू के प्रियवासी कमल को पद्म ने खजूर खिलाई। यहाँ पे हमारा रक्तपित्त खत्म हो गया। अगर किसी को कोई भी डाउट आप मुझसे पूछ सकते हो। और please like, comment, share, subscribe my video. Thank you for watching my video.